गुड मॉर्णिंग सुडेंट तो आज हम लोग हिंदी का पाचवा अध्याय पकोडी पढ़ने जा रहे हैं दोडी दोडी आई पकोडी छुन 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 तेल में नाची प्लेट में आशरमाई पकोडी दोडी दोडी आई पकोडी हाथ में उचली मुँ में पहुची पेट में जा घबराई पकोडी दोडी दोडी आई पकोडी मेरे मन को भाई पकोडी तो बिटा ये जो आपका पकोड़ी वाला लेसन है ये आपकी एक तरीके से कवीता है मतलब पोयम है तो इसका मतलब है दोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी मतलब जो पकोड़ी आपको दिखना होगा ये तर रहे हैं तो वो बोल रहे हैं कि दोड़ी दोड़ी आई पकोडी छुन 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 तेल में नाची बेटा आपको दिख रहा होगा ना कि तेल में पकोडी कैसे ये देखो नाची रहे हैं मतलब कैसे वो लोग तर रहे हैं तो वो बोल रहे हैं छुन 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 तेल में नाची प्लेट में आ शर्माई पकोडी यह देखो बेटा यह प्लेट में हाँ पकोडी रखी भी है और यह बच्चे खाने की कोशिश कर दें तो क्या बोल दें प्लेट में आ शर्माई पकोडी दौरी दौरी आई पकोडी हाथ में उचली मुह में पहुची यह आपको दिखता होग कि हाथ में जब इस बच्चे ने पकड़ी तो कैसे उचल गई पकोड़ी तो वह बोड़े हाथ से उचली मुह में पहुची पेट में जा घबराई पकोड़ी मतला जब उसने खाली तो पेट में जब पकोड़ी गई तो वह घबरा गई दोड़ी आई पकोड़ी मेरे मन को भा पकोड़ी तो बेटा हम दुबारा से एक बार रिपीट करेंगे यह पकोड़ी लेसन ठीक है ध्यान से सुनना दोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी छुन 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 तेल में नाची प्लेट में आशरमाई पकोड़ी दोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी हाथ से उचली मुह में पहुची पेट में जा घबराई पकोड़ी दोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी मेरे मन को भाई पकोड़ी तो बेटा आपको यह समझ आ गया होगा बना मैं एक बार दुबारा इसको रिपीट करती हूँ दोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी छुन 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 तेल में नाची प्लेट में आशरमाई पकोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी हाथ से उचली मूँ में पहुची में आपको दिख रहा होगा ने इस बच्चे के हाथ से कैसे उचली पकोड़ी हाथ से उचली मुँ में पहुची पेट में जा घबराई पकोड़ी मतलब जो उसने खा लिया तो पकोड़ी घबरा गई दोड़ी दोड़ी आई पकोड़ी मेरे मन को भाई पकोड़ी